So hey guys welcome to the channel आज के वीडियो में मैं आपको कोई पतंग बनाना नहीं सिखाने वाला हूँ, बल्कि पतंग को कैसे बांधते हैं और उसे कैसे उड़ाते हैं वो दिखाने वाला हूँ। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स इसके लिए हम सबसे पहले एक सिंपल kite ले लेंगे। अब हम इस kite में चार होल करेंगे, दो ऊपर की साइड और दो नीचे की साइड। तो ऊपर की साइड जहाँ पर दोनों लकड़ी इंटरसेक्ट हो रही है, वहाँ पर हम दो होल करेंगे और नीचे की साइड एक हाथ जितना गैप छोड़कर लकड़ी के दोनों साइड एक एक होल कर देंगे। अभी फ्रेंड्स ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आपको एक हाथ जितना ही गैप छोड़ना है, आप अंदाजे से थोड़ी गैप छोड़ करके दो होल कर सकते हो। अभी होल करने के लिए हम एक पेन लेंगे और पेन से हम चारों होल कर देंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने चारों होल्स कर दिए हैं। अब हम एक धागा लेंगे, ये पतंग उड़ाने वाला ही धागा है और इसे हम डबल कर देंगे। धागे को डबल करने का यही फ़ायदा है कि उड़ाते समय हमारा धागा कटेगा नहीं। तो फ्रेंड्स धागे को डबल करने के बाद अप्रोक्सीमेटली हमारा धागा एक मीटर जितना है। अब हम धागे का एक एंड ऊपर वाले होल में से पास करेंगे और ध्यान रखना जिस साइड लकड़ी ना हो उस साइड से आपको स्टार्ट करना है। नेक्स्ट हम पतंग को उल्टा करके दूसरे होल में से भी धागे को पास कर देंगे। दोनों होल में से धागा पास हो जाने के बाद हम दो नॉट्स बाँध देंगे। सो फ्रेंड्स अब हम नीचे की साइड भी यही स्टेप फॉलो करेंगे। एक होल में से धागे को पास करेंगे, फिर पतंग को उल्टा करके दूसरे होल में से भी धागे को पास कर देंगे और दो नॉट लगा देंगे। अब हम इस धागे को बीच में से पकड़ेंगे और दोनों साइड से इक्वल करने के बाद हम ऊपर की साइड एक नॉट लगा देंगे। तो फ्रेंड्स ये लीजिए, हमने पतंग पर कन्नी को बाँध दिया है और अब ये पतंग उड़ने के लिए तैयार है। अब पतंग को उड़ाने के लिए फिरकी की डोरी को हम पतंग के साथ बाँध देंगे। अब सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, पतंग को उड़ाने से पहले आपको पतंग को इस तरीके से बेंड करना है। अब ध्यान रखना है जिस साइड लकड़ी है उस साइड आपको पतंग को बेंड करना है। तो चलिए फ्रेंड्स अब पतंग को कैसे उड़ाते हैं वो देख लेते हैं। अब जिस साइड से हवा आ रही है उस साइड से आपको पतंग उड़ाना शुरू करना है। जैसे ही आपकी पतंग नीचे आए आपको ढील देनी है और ऊपर आए तो आपको खींचना है। इन शॉर्ट ढील देने से आपकी पतंग आगे जाएगी और जिस भी साइड आप पतंग को खींचोगे उस साइड आपकी पतंग जाएगी। जनरली जब आपकी पतंग ऊपर की साइड स्ट्रेट हो तब आपको इसे खींचना है ताकि वो ऊपर आ सके और ढील देने से आपकी पतंग और दूर जाएगी। और फ्रेंड्स अगर आपकी पतंग गोल गोल घूम रही हो तो आप पतंग के नीचे एक टेल लगा सकते हो, उससे आपकी पतंग एकदम स्टेबल हो जाएगी। तो फ्रेंड्स कुछ इन्हीं टिप्स को फॉलो करने के बाद आपकी पतंग भी इजीली उड़ जाएगी। और फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो यूज़फुल लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.